नमस्कार दोस्तो, हमारी चैनल पर आपका हारदिक स्वाकत है दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको ऐसी चमतकारी पतियों के विशे के बारे में बताऊँगा दोस्तो यदि आप इन पतियों को सिर्फ चार दिन हमारे द्वारा बताएगे विदी से दही में मिलाकर खा लेते हैं, तो दोस्तो आपको चमतकारी रिजेल्ट दिखाएतेगा, दोस्तो सुकर रोग, कॉलोस्ट्रोल, पेट के रोग, मुटापा, हड़ियों की कमजोरी, सरीर का दर्द और दिल की बीमारियों में ये बहुत अलेक फाइद मंद हैं, तो चली दोस्तो आपको बताते हैं इन पतियों के बारे में, दोस्तो आज की इस वीडियो में हम जिन पतियों की बात कर रहे हैं, वह पतिया हैं दोस्तो चने की पतियां, दोस्तो चने की कोमल, मुला कार के पोसकत तथो पाए जाते हैं दोस्तो इन में प्रोटीन कार्बोहइटरेट् डायटरी फाइबर के अलावा आयरन और कैल्सियम दिभरपूर मात्रा में पाए जाता हैं दोस्तो बस आपने करना क्या है इन पतियों का सेवन हमारे द्वारा बताए गए विदी से करना है और यदि आप इस त्रहें से इनका सेवन करेंगी तो दोस्तों आपके सरीर की इम्म्यून पावर रोगों से लड़ने की सकती बढ़ जाएगी और आपके सरीर की बहुत सारी छोटी मोटी बीमारियों का इलाज हो जाएगा सर्दी खांसी और छाती में जमा कफ बाहर निकल जाएगा दोस्तों यदि आपको डाइबटीज की बीमारी है तो डाइबटीज की लोगों के लिए तो ये चने की पतियां और भी अधिक चमतकारी हैं क्योंकि इसमें मौझूद डाइटरी फाइबर और प्रोटीन पाचन स सानी का सामना नहीं करना पड़ता और आप इस डाइबटीज की बीमारी से होने वाली बीमारियों से भी होने वाले कॉंप्लिकेशन से भी बचे रहते हैं दोस्तों यदि आप इन चने की पतियों का सेवन हर रोज करेंगी तो इससे आपके सरीर की इम्मूटी मजबूत होत इन में मुझूद एंट्रोक्सिंट और पोसक तत्व आप इम्मूटी को मजबूत बनाते हैं जिससे कि आपका सरीर बहुत त्रहें की बीमारियों से लटने की सम्दा आपके सरीर के अंदर हा जाती हैं दोस्तो यदि आप इन चने की पतियों का सेवन हर रोज करेंगे तो इनसे आपका डाइजिसन मजबूत होगा और दोस्तो यदि आपका पाचनतंतर मजबूत होगा तो आपको पेट का कोई भी रोग कबज गैस और एसड़ी का सामना नहीं करना पड़ेगा और दोस्तो ये कबज गहसो एस्टी हमारे सिरेर की 101 से अधिक बीमारियों का कान बनती हैं दोस्तो इन चने की पत्यों में फाइबर भी भरपूर मातरा में होता है जिससे आप इनका सेवन करके अपने वजन को कम कर सकती हैं दोस्तो चने की पतियों में आपकी स्किन को भी हेल्दी रखने के कोण मुझूद होते हैं। दोस्तो ये आपकी anti-aging की तरहें काम करते हैं और आपके चहरे पर natural glow बना कर रखते हैं। दोस्तो जिए आपकी आँखों के रोशनी कमजोर हैं। जिससे कि आपको आँखों के रोशनी और आँखों पर चस्मा लगाने की जिरूरत ना पड़े है। दोस्तो यज़िः आपको खों की कमी हैं तब भी दोस्तो आप चने की पतियों का सेवन कर सकते हैंं। क्योंकि चने की पतियां आपके सरीर के अंदर खून बनाने की मसीन लगातीती हैं जिससे कि आपको कभी भी आइरन की कमी के समस्या नहीं होती, खून की कमी की कोई समस्या नहीं होती तो देखा दोस्तो कितनी चमतकारी है इन चने की पतियों का सेवन। तो चलिए आपको बताते हैं कि आपने इनका सेवन करना कैसे है। दोस्तो आपने क्या करना है। ये चने की पतियों जैसे आप देख रहे हैं, आपने इन चने की पतियों को लेना है। दोस्तो आपने इनको धोकर अच्छी त्रहें से साफ कर लेना है। इनको खाने के कुछ अन्ने तरीके भी है, मैं वो भी आपको बताता हूं। दोस्तो पहले तो आप इन चनी के पतियों को सुबह खाली पिट ऐसे ही चबा कर खासकते हैं। आपने इनकी चने की कॉमल पतिया, नोदी-नोदी पतिया ही लेनी है, आप इनको सुबह खाली पिट ऐसे ही चबा कर खा सकते हैं, दोस्तो आप इनको सुबह खाली पिट चबा कर खा कर ओपर से एक गिलास गुनगुना पानी पी सकते हैं, दोस्तो आप इनको चटनी बना कर भ दही के साथ, दोस्तों आपने क्या करना है, इंचने की पतियों को कूट लेना है, नोदी-नोदी पतियों को, जैसे कि हम ये कूट रहे हैं, आपने भी कुछ पतियों को ऐसे ही कूट लेना है, अब आपने इस जो ये कूटी आपने, जो ये लुगदी बनी, आपने इस लुग पैसा करेंगी तो दोस्तों आपके सरीर की इम्यून पावर बढ़ जाएगी और आपके सरीर की बहुत सारी बीमारियों का इलाज हो जाएगा और वैसे भी हमें अपने सरीर को स्वस्थ रखने के लिए हरी पत्तेदार सबजियों का सेमन करना चाहिए यदि हम बिल्कुल स्वस्थ रहना चाहती है और दोस्तों ये तो चैने की पतिया है जो आपके सरीर के लिए एक निरोगी नुस्खे कीतने हैं काम करती है और आपके पूरे सरीर को निरोगी बनाने का काम करती है तो दोस्तों यह थी हमारी वडियो यदि आपको हमारी वडियो अच्छी लगे तो प्लेज लाइक और सेर जरूर कीजिए इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का इकोन है उसको भी दबा दिजिए ताकि आपको हमारी सबी आने वले वडियो की notification आती रहे धन्यवाद दोस्तो